दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Ginkocer Forte Tablet के बारे में। Ginkocer Forte Tablet एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जिसका उपयोग कॉग्निटिव एनहांसर यानी संज्ञानात्मक बढ़ाने के रूप में किया जाता है। यह मस्तिष्क के कार्य को बेहतर बनाने, ध्यान केंद्रित करने और मस्तिष्क में रक्त के प्रवाह को बढ़ाने में मदद करता है। ये न्यूरॉन्स के बीच संचार को भी बेहतर बनाता है और मस्तिष्क की सुरक्षा करता है। ये टैबलेट कई डॉक्टर्स Tinnitus के उपचार में भी इसके इस्तेमाल करते हैं। कानों में बजने की समस्या को Tinnitus कहते हैं। यह एक ऐसी स्थिति है जिसमें कानों में शोर सुनाई देता है, जबकि कोई बाहरी स्रोत नहीं होता। Tinnitus से पीड़ित लोगों को ऐसी आवाजें सुनाई देती हैं जो असल में उनके आसपास नहीं होती। Ginkocer Forte Tablet कैसे काम करता है? ये टैबलेट तीन दवाओं का मिश्रण है, जिंको बिलोबा, पिरासिटाम और विनपोसेटिन। जिंको बिलोबा और पिरासिटाम मस्तिष्क में रक्त के प्रवाह को बढ़ाते हैं और इसे हानिकारक रासायनिक पदार्थों यानी फ्री रेडिकल्स से होने वाले नुकसान से बचाते हैं। विनपोसेटिन मस्तिष्क और तंत्रिका तंत्र को ऑक्सीजन की कमी से बचाता है और तंत्रिका कोशिकाओं पर विभिन्न चैनलों को भी प्रभावित करता है। टैबलेट को खाने के साथ या उसके बिना लिया जा सकता है, खासतौर से इसे प्रतिदिन एक ही समय पर लेने की सलाह दी जाती है। इसे हर रोज एक ही समय पर लें क्योंकि यह शरीर में दवा का निरंतर स्तर बनाए रखने में मदद करता है। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि में ही लें और अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो उसे जल्द ही ले लें। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करें। यह आवश्यक है कि डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा को अचानक बंद न किया जाए क्योंकि इससे आपके लक्षणों की अवस्था और भी खराब हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफेक्ट में पेट खराब होना, रैश, फ्लशिंग चेहरे, कान, गर्दन और धड़ में गर्मी महसूस होना, घबराहट और ऐच्छिक गतिविधियों का असामान्य होना शामिल हैं। हालांकि ये अस्थायी हैं और आमतौर पर अपने आप ठीक हो जाते हैं। अगर ये कम नहीं होते हैं या आपको परेशान करते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्श लें। इस दवा के कारण वजन बढ़ सकता है और इसे नियंत्रित करने के लिए आपको संतुलित आहार खाना चाहिए और नियमित व्यायाम करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी Ginkocer Forte Tablet के बारे में जानकारी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।